ओम सिरी गने शाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं सिंग राशी वालू यह आकाश मानी सच नहीं हुई तो मुह मांगा इनाम दूँगा जो अभी देखेगा उसी को मिलेगा इसलिए इस वीडियो को आप पूरा देखें जा दोस्तो आपको बता दें 28-29-30 यानि की अप्रेल महा के अंतिम तीन दिन जा दोस्तो ये तीन दिन आपकी राशी वालों क इन तीन दिनों का समय आपके लिए धन प्राप्ति का समय रहेगा आपको बता दें इन तीन दिनों में अमरशिद्धी योग, महानलक्षमी योग, दो राज योग और एक धन योग का निर्मान हुआ है जिससे कि आपके लिए इन तीन दिनों का जो समय है वह समय अब तक का सबसे अच्छा सामय सामित होगा नेक प्रिकार के लाब, धनराव और बड़मरी सफलताओं की इन तीन दिनों में आपको प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तों वे बड़ी खुशकबरियां कौन-कौनची हैं इस वीडियो में आपको वही बताने वाले हैं इस वीडियो में आपके 28, 29 और 30 अपरेल के इन तीन दिनों के शंपून और 60, 81 फल्क के बारे में बताएंगे इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप के हुए, बिना काटे हुए इस वीडियो में बताएंगे ये कि एक बात आपके लिए अत्यांत महत पपून रहने वाली हैं इसलिए अन्त तक वीडियो को आप पूरा देखें दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें, सबसे पहला आप स्रीक्त वैस करते हैं मालक्ष्मी के सच्च वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें, कमेंट स्वोक्स में जै मालक्ष्मी अवश्य लिखें जिससे मालक्ष्मी का असिरवाद आपको सीधे प्राप्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए 28, 29 और 30 अपरेल यानि की अपरेल महा के अंतिम तीन दिनों का यह महत्मपून समय दोस्तों यह समय ग्रह इस्तिती आपको यह संकेत दे रही है कि अपनी वित्ते योजनाओं संबंदी कारों पर अधिक द्यान केंदित रखें आपको महत्मपून उपलब्दी हासिन होगी बुजरुगों का अशिरवाद वे इसने पाकर आप और अधिक प्रगर्ती पर आगे बढ़ेंगे दोस्तों साति सात यह समय आपके लिए लाबकारी है अपने सपने वे कलपनाएं शाकार करने का यह उत्तम समय है अपनी चमता पर विश्वास रखें बहुत सी परिसानियों का अब हल मिलेगा रिष्टेदारों से संबंदित किसी विवाद के सुलजने से रिष्टों में दोबारा मधूर्त आएगी दोस्तों साति सात परिवार के साथ शुक सुबिदा संबंदी वस्तों की खरीदारी में खुशनुमा समय व्यतीत होगा किसी रिष्टेदार के यहां धर्मिक उत्सब में दाने का भी प्रोग्राम बनेगा कहीं फसा हुआ पैसा मिलने से आर्थिक इस्तिती और अधिक बहतर होगी साति सात शामाजिक गति विद्यों में आपका सहोग आपको पहचान और मान सम्मान प्रदान कर रहा है आपकी प्रतिभा तथा छमताएं लोगों के सामने उजागर होंगी घर के नवीनी करण संबंदी योजनाएं भी बनेंगी और इनके लिए वास्तु के नियमों का प्रियोग करना और अधिक उत्तम रहेगा दोस्तो साति सात यह समय किसी भी कार्र को करने से पहले घर के अनुवबी व्यक्तियों की सला आप अवश्च चलें सोच समच कर लिया गया निर्णे आगे चल कर आपको लाब देगा संतान की तरब से भी कोई शुब समचार मिलने से घर में उत्सव भरा माहोल रहेगा मन मुताबिक समय व्यतीत करने से आप फ्रैस और तनाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उर्जा का संचार आप महसूस करेंगे दोस्तो साति सात किसी ए प्रिय व्यक्ति के घर में आगमन से वातावरन कुछ नकारातमक भी हो सकता है इस तनाव का असर आपकी कारच्छमता पर भी पड़ेगा घर के वरिष्ट वक्तियों की सला वैसयोग आप अवश्यलें दोस्तो साति सात अनावश्यक यात्राओं को आप इस्तकित रखें लोगों के साथ वहवार करते समय सावधान रहें गलत फैमी की वज़े से संबंदों में खटास आ सकती है बच्चे की किसी नकारातमक गति विदी की वज़े से चिंता रह सकती है परंतु सांति पूर्ण तरीके से समस्या का समाधान भी निकलेगा दोस्तों साथि साथ किसी प्रकार की निवेश सम्बंदी गति विद्यों को आप इस्तकित रखें अन्य था नुकसान जैसी इस्तिती आ सकती है विद्धारती अपनी पढ़ाय के प्रती ज़्यादा फोकस रखें साथिसाथ पढ़ोसियों के साथ सम्बंद खराब ना होने ध्यान रखें कि जरासी गलत फैमी की वज़े से नजदी की मित्रों या भायों के साथ संबंद भी खराब हो सकते हैं तनाव को अपने उपर आप हावी ना होने दें इसका असर आपकी घर चमता पर भी पड़ेगा सांतेपूर तरीके से समस्या का हल निकालें किसी अंजान व रहेगी साथ यह समय किसी भी प्रकार का महतपउन आप निर्ने लेने से बचें आप किसी दुविदा में भी बुरी तरह से फस सकते हैं जिसका असर परीबार पर भी पड़ सकता है बहतर होगा कि बाहरी लोगों के साथ किसी तरह का भी आप संपर्क कम ही रखें आपके लि लाइफ की करें तो यह समय घर के वातावरण को उचित बनाए रखने में जीवन साती का महतपउन योगदान रहेगा तथा किसी मित्र के मिलने से पुरानी यादें ताजा होंगी परिवारिक वातावरण उत्तम बना रहेगा काफी समय बाद रिष्टेदारों से मेल पत्नी के संबंदों में भी कुछ खटी मीटी नोक जोक रह सकती है इसके बाद आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी दोस्तों विवाहित जीवन में मदुर्त बनी रहेगी किसी भी महतपउन निर्ने में जीवन साती की सला आपके लिए लाबदायक साबित होगी प्रेम संबंदों में नजदी की आएंगी साती साथ परिवारिक वातावरन सहयोगा अत्मक तता खुसन मा रहेगा प्रेम जीवन के द्रिश्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा इस समय का आप अवश्य ही लाब उठाएं दोस्तों बात अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें तो यह समय नौकरी और व्यवसाय में शकारत्मक पैरणाम आपको प्राप्त होंगे युवा वर्ग को नौकरी से संबंदित बेजी गई फाइल का शकारत्मक रिजल्ट प्राप्त होगा नौकरी पेशा व्यक्तियों को कार्रे की अधि इसका कुछ काम करना पड़ सकता है कार्य छित्र में वर्तमान गती विद्यों पर अपना ध्यान केंदरित रखें क्योंकि इस समय कोई नया काम या योजना कामियाव नहीं रहेगी मेहनत जादा और कम परणाम जैसी इस्तिती बनी हुई है कार्य इस्थल पर किसी से बिना बा पर केंदरित में तथा गैर कानूनी कार्यों में हाथ ना डालें इससी प्रकार की इंक्वारी होनी की भी आसंका बन रही है नौकरी में बहुस वै अधिकारी के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर तनाव हो सकता है इसलिए आप साबधन भी रहें कार्य छित्र में शहयोगी तता कर्मचारियों के साथ दोस्ताना वहवार रखें इससे वे लोग पूरी एनरजी से काम के प्रती अपना ध्यान दे पाएंगे शंगीत, शहित्य और कला संबंदिक कारों में आपको सपलता मिलेगी सिर्फ आपको अनुशासित तथा आत्म नियंतरित रहने की जरूत है कार्य इस्थल तथा व्यवसाइक इस्थल पर आपकी उपस्तिती अनिवार रहें क्योंकि आपकी लापरवाही से कर्मचारी भी काम पर ध्यान नहीं देंगे निवेस संबंदी किसी भी प्रकार की योजनाओं को क्रिया निवेंत करने से पहले सबी पहलूओं पर विचार विमर्स आप जरूर करें साथ साथ कामकाज में बहुत अधिक वैस्त ता रहेगी आप कुछ ठोस तथा महत्पपून निर्ने भी लेंगे और उन्हें पूरा करने में आप सफल भी रहेंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय रक्त संबंदी कोई समस्या हो सकती है आप लापरवाही ना बरतें और अपनी जाँच अवश्य कराएं गैस वे पेट दर्द संबंदी सिकायत रह सकती है खान पान पर नियन तड़ रखें आयरुविदिक चीजों का अधिक से अधिक इस्तिमाल करें साथिसाथ एक कारण ही तनाव की इस्तिती रह सकती है जिसका असर आपकी कार्य छमता पर भी पड़ेगा मेडिटेशन में कुछ समय आप व्यतित करें आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा